जी तुपड़वारी आप मरस्थ बने रही है विश्वास सा रंग बने रही है डिप्टी सीम चत्रिस गर जुड़ रहे हैं स्वागत है आपका आटिये सिंग दियो जी सवाल बहुत सीधा है एक्जिट पोल के आखड़े आ रहे हैं कॉंग्रेस को बड़त दिखाई दे रही है लेकिन बीजे पी भी बिल्कुल पीछे नहीं है ऐसा लग रहा है कि टक्कर काटे की भी हो सकती है लेकिन बड़त जरूर कॉंग्रेस को है संतोश है इस बात का और मुझे अभी भी विश्वास है कि कॉंग्रेस साथ के आस पास आईगी लेकिन क्या आपको लगता है कि इस बार कॉंग्रेस को की दमखम के साथ तो हर पार्टी लड़ती है लेकिन कॉंग्रेस क्या एक दिखराफ के साथ लड़ रही थी उसका एक इंपैक्ट पड़ता हुआ दिख रहा है या फिर आप गेज नहीं कर पाए को कि ऐसा लग रहा है आधिवासी बेल्ट में बीजेपी जो पिछली बार बहुत खराब परदर्शन की आता वहां बहुत भैतर कर रही है और शहरों में बीजेपी अच्छा कर रही है अभी समय आएगा दिखिए उसका अंदाज लग जाएगा ट्रैबल बेल्ट में कॉंग्रेस उतना पीछे आपको नहीं दिखेगे आगे दिखेगे दोनों संभाग सरगुजा और बस्तर संभाग में आधे से ज़्यादा सीटें कॉंग्रेस को ही मिलेंगी जी टीय सिंग दियो जी मेरा एक सवाल आपसे और होगा कि महादेव एप को लेकर जो आरोप लगे और जो भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाया और जो डिरेक्टली सीएम पे इलजाम भारतियांता पार्टी ने लगाए प्रधान मंती नरिंद मोदी ने लगाए ग्रे मंत्री अमिच्शा ने लगाए क्या आपको लगता है भ्रष्टाचार का मुद्दा भी हावी रहा है इस वज़ा से कॉंग्रेस का नंबर जो है वो टाइट दिखाई दे रहा है 36 गड़ में खास तोर पर ये गंदेस्तर की राजनीती मुझे नहीं लगता है इसका असर पड़ेगा और इतना EDED हो गया है कि उसका कुछ असर नहीं पड़ता प्रभाव नहीं पड़ता देश के प्रधान मंत्रि और ग्रह मंत्री आरूप कैसे लगा सकते उनके पास तो सारी जानकारियां रहती है वो तो कारवाई करने वाले लोग हैं आरूप लगाना ही लोग कहते हैं कि यह तो नितागिरी हो रही है कोई ठोज सबूत होते हैं तो कारवाई हो जाती है कारवाई ही नहीं हुई इसका मतलब भी है कि उनके पास कुछ नहीं थी सब बात कहने के लिए कही जा रही है है कुछ नी करने के लिए कुछ करने को होता तो छोड़ते क्या जानते हैं तब तो सभागी हो जाएंगे कि मालूम है कि गरबड हुआ है और फिर भी हम कुछ नी होने दे रहे हैं मुझे अच्छी तरह से आगे हम 36 गर कॉंक्लेव करने के लिए जो बंद होने चाहिए हम 36 गर कॉंक्लेव करने के लिए 36 गर आये थे रायपूर आये तो आपसे मुलाकात हुई थी और आपने स्पस्ट रूप से का था कि कॉंग्रेस की हर हाल में सरकार बनेगी आप यकीन प्रदेश के अंदर अगर हम पॉलिटिकल एक्वेशन की बात करे तो उसमें कई फैक्टर्स रहते हैं मेरे को दरकिनार करना एशू मेरे ख्याल से बिल्कुल चुनाओकर नहीं था और नहीं सर्गूजा वाली बेल्ट में तो था गर्मेंट में रहते हुए एक डिसेड नह को ये बता के और समझा के हमेशा हम लोग चलते हैं कि देखे एक पार्टी के हम लोग एक परिवार के सदस हैं और मुख्या जो उसका तै करते हैं हम सब को उसको लेके चलना है और हमने हर संभव साथ सभी सातियों ने किया कि परिवार में कहीं कोई बिखराव ना आए और म परिवार माने दीजे मुझे नहीं लगता है कि वैसी बात आएगी सामझे आप बहुत बड़े नेता हैं आपका कद बहुत बड़ा है एक सवाल जो की बहुत एहम है मैं एक पोल को कोट करा हूँ जन की बात का पोल है उसके फाउंडर भी हमारे साथ है परदी बंडारी वो क्लोज एक्वेशन हमें इलेक्शिन में देखने को मिल रही है एक्जिट पोल्स में अगर ये रिजल्ट में भी आती है और कॉंग्रेस सिर्फ तीन चार सीटे आहेड होती है तो क्या ये पूरा जो मुख्यमंत्री का पद को लेकर जो एक खीच्टान है वो हमें देखने को हो लेगी क्या आप भी एक प्रबल दावेदार है मुख्यमंत्री पत को लेकर हम लोग कोई दावेदार नहीं है पूरा हम लोगों ने साथ में बैट के निर्ने किया और शेल्जा जी की उपस्तिती में मीटिंग की कोर कमिटी की मीटिंग भी जिसमें भुपेश भाई भी थे पी सी सी प्रेसिडेंट डिपक बैच जी भी थे स्पीकर चरंदास महन जी भी थे तामरदस भाई भी थे शेव डहरिया जी थे मैं था और हम सब ने बिलकुल शांती से सोच समझ कि ये कहा कि पिछले बार जो ये बार ध्यड़े साल की चली ऐसा कुछ हम लोग को कि इस बार कुछ जैश नहीं रहे जी प्रदीप यूर कुशन जी प्रदीप बंडारी बोल रहा हूं जनकी बात से एक ग्राउंड पे ये डेटा के तहट ये सेंटिमेंट देखने को मिला था कि ग्राउंड पे पूरे के पूरे नॉर्दन सत्रिसगर में लोग आपको काफ आपके रिस्पेक्ट में क्योंकि पहले बात हुई थी कि थोड़े समय बाद आप मीडियम रिपोर्ट साही थी कि आप भी सीम बन सकते हैं वो नुकसान दायक हो सकता है वहना पिछली बार सिक्ष्टी सिक्ष्टी फाइफ के राउंड कॉंग्रेस पार्टी 60 प्लस पे थी आपको लगता है कि यह सेंटिमेंट जो है आपके प्रती जो प्यार का सेंटिमेंट है नौर्धन चत्रिजगर के अंदर वो एक एंटी कॉंग्रेस वोट में भी ट्रांसलेट हो सकता है विकॉज पीपल फील कि यूर नौट ट्रीटेड वेल अगर वैसी बात होती अगर उनके मन में ये भावना है तो तो आज भी चाहेंगे न कि अगर मैं विधान सभा का चुनाओ लड़ रहा हूं और कॉंग्रेस की बहुमत आए तो इनके चांस को जिन्दा रखो तो कॉंग्रेस की सीट हरा के मेरे चांस को वो जिन्दा कैसे जाए तो वो नेगेटिव सेंटिमेंट वैसे में नहीं जाएगा मैं चुनाओ नहीं लड़ रहा होता ये आशी कोई बात होती या एक दम दिखता कि दरकिनार कर दिया गया है तो एक अलग बात होती कि इतना रिस्पेक्ट पार्टी ने दिया इतना सम्मान दिया इतने में आदमी है और उसको अगर और आगे का मौका देना है तो लोगों को हरा के कैसे मौका मिलेगा लोगों को जिताएंगे तब तो उस आदमी को मौका मिलेगा बिल्कुल आप लोग जिताएंगे लेकिन लास्ता हैं भी आपको जिताया था आपको मौका नहीं मिला परदीब का सवाल उसी के इर्दगिर था लास्ता ही भी आपको जिताया था एक उस पूरी बेल्ट में होप थी कि आप सी एम बनने जा रहे हैं इसलिए उन्होंने एक बहुत बड़ा मेंडेट दिया था करंदास महंत के अलाके ने उनको बड़ा मेंडेट दिया था लेकिन इस बार वो अ हैं तो कहीं न कहीं उसका खामयाजा होता है दूसरा सरवादी वासी समाज के माध्यम से जी मेरा आखरी सवाल आप हमेशा बहुत सपष्ट वादी तरीके से अपनी बात को रखते हैं क्या आपने सोचा था बीजेपी इतना अच्छा इलेक्शन 36 गर में फाइट कर रही है क इतना क्लोज हो जाएगा यह चुनाव पांच साथ सीटों का डिफरेंस रहेगा तीस पैंतिस के आसपास तो उनके आने की पूरी संभावना थी जी मैंने कभी भी बीजेपी को राइट आफ नहीं किया बलकि मेरी आलुसना भी इस्वाबत होती है कि आप बीजेपी को क्यो बोल देते हैं कि उनकी उपस्तिती है अब वो आकड़े हैं जो बता रहे हैं तो मैं उनको कैसे ना कारूँगा कि चाहे लोकसभा का चुनाओ हो चाहे विधान सभा के चुनाओ हो दोनों पार्टी के मिनिमम एक वोट बेस मिनिमम च्छतिस गड़ में बना हुआ है उसके उ थैंक यू सर थैंक यू सो मच फो जॉइनिंग न्यूज एटीन अन सचा इंपॉर्टन डे आपको बहुत बहुत अविरंदन है आपको एक बार फिर आल दा बेस्ट की डिजल्ट जब आएंगे तीन दिसम्र को नितीज आएंगे क्या आपको लगता है जो बात प्रदीप ने बोली कि आपको लगता है कि खास तोर पर चत्तिसगड में